Hello friends, financial information YouTube channel में आपका स्वागत है। इस चैनल पे मैं शेयर मार्केट से रिलेटेड काफ़ी वीडियो लेके आता हूं। तो इसी के तहत आज हम बात करेंगे udaipur cement के बारे में। udaipur cement जो है वो जेके लक्ष्मी सीमेंट का ही सब्सिडरी है और ये एक इंटीग्रेटेड सीमेंट मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है और इंस्टॉल जो इंस्टॉल्ड सीमेंट प्रोडक्शन कैपेसिटी है वो 1.6 मिलियन टन पर एनम है। और इसका जो 6 मेगावाट वेस्ट हीट जो रिकवरी सिस्टम है तो वही इसमें जो वेस्ट हीटर जो रहती है किलन की, तो यही इसमें जो है यूज़ होती है। और फ्रेंड्स अभी इसका जो है मनी कंट्रोल पे ये देखते हैं क्या इसका जो सीएमपी वगैरह चल रहा है और financial रिकॉर्ड वगैरह, तो उसके बाद इसका टारगेट की बात करेंगे। तो आने वाले 15 दिन में क्या टारगेट रहने वाला है, तो चलते हैं मनी कंट्रोल पे देखते हैं। फ्रेंड्स जैसा आप देख सकते हैं अट्ठाईस रुपये नब्बे पैसे पे इसका क्लोजिंग है udaipur cement का, आज का ये 22 जून का है। और डे लो हाई की बात करें तो अट्ठाईस रुपये पचास पैसे लो है और उनतीस रुपये साठ पैसे हाई है। वहीं अगर 52 वीक लो हाई की बात करें तो नौ रुपये सतानवे पैसे लो है और तीस रुपये पचानवे पैसे जो है इसका हाई है। तो फ्रेंड्स मनी कंट्रोल पे आप जो है इसका पी रेशियो और ईपीएस वगैरह ये चेक कर सकते हैं और उसके बाद जो financial डाटा वगैरह जो है वो भी आपको मनी कंट्रोल पे मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स इसके बाद जो है फ्यूचर एक्सपेक्टेशन की बात करेंगे, आने वाले 15-20 दिन में क्या टारगेट रहने वाला है, तो देखते हैं अभी। फ्रेंड्स आप ये जो है dhanlaxmi bank देख सकते हैं, तो इस पर मैंने एक वीडियो बनाया था पंद्रह रुपये चालीस पैसे के आसपास और आज ये जो है अठारह रुपये बीस पैसे का अपर सर्किट लगाया है, यानी कल ये जो है और पॉजिटिव जाने के इसके चांसेस है। बट जैसे ही इसमें सेलिंग स्टार्ट होगी तो हो सकता है थोड़ा सा फिर ये नीचे आए, बट इसका सत्रह रुपये अस्सी पैसे का टारगेट दिया था और ये रीच भी हो गया है आज। तो ये लगभग 15 दिन हुए हैं इसको जो मैंने टारगेट जो दिया था। तो जैसे मैं हर वीडियो में बोलता हूँ कि आपको पेशेंस बनाए रखना है, तो आप यही एक एग्जांपल देख सकते हैं। और वैसे मैं डेली एक दो एक दो ऐसे शेयर बताता हूँ जो मैंने पहले बताए थे और आज जो है वो अपवर्ड मूव है, मतलब काफ़ी पॉजिटिव है, जो टारगेट दे रहा हूँ वो अचीव हो रहे हैं। तो इसीलिए आपसे बार-बार मैं हर वीडियो में बोलता हूँ कि आपको पेशेंस बनाए रखना है और पेशेंस ही जो है वो की है इसका प्रॉफिट अर्निंग का शेयर मार्केट में। तो आप ये बात जो है माइंड में सेट करके रखिए और जो इन्वेस्टमेंट करें तो उसको आप 15-20 दिन के लिए भूल जाइए और वो जो टारगेट दिए हैं वो ऑलमोस्ट अचीव होंगे, 90 से 95% आप देख भी रहे हो। और एक दो शेयर है उसमें थोड़ा टाइम लग जाएगा बट वो भी अचीव होंगे, उसमें जैसे 15 दिन के बजाय 25 दिन लग रहे हैं, या कुछ शेयर हैं जिनमें थोड़ा मोमेंट कम दिख रहा है, 2-3 शेयर ऐसे भी हैं, बट क्या है एक दिन अगर मोमेंट होगा तो उसी में वो मेकअप कर जाएंगे। जैसे यही देख लो, आज 2-3 दिन से रुका पड़ा था, मतलब अच्छी ये नहीं हो रहा था, ज़्यादा टाइम लग रहा था, और आज देखो अचानक ये जो है 20% का जो इसमें लगा है तो ऑलमोस्ट अचीव हो गया जो टारगेट था।
फ्रेंड्स, जैसे आपने मनी कंट्रोल पे इसका सीएमपी देखा है तो अभी इसका जो 2021 मार्च क्वार्टर का जो रिजल्ट है वो भी काफ़ी अच्छा है, यानी 218 करोड़ रुपए का नेट सेल है और अगर प्रॉफिट की बात करें तो 22 करोड़ रुपए का जो है इसमें नेट प्रॉफिट हुआ है। फ्रेंड्स, इसका जो financial डाटा हो गया और उसके बाद में चार्ट वगैरह देख के इसका जो कंक्लूजन पे पहुंचते हैं तो ये बत्तीस रुपये के आसपास आने वाले पंद्रह दिन में इसका जो टारगेट देखा जा सकता है। तो फ्रेंड्स, अकॉर्डिंगली आप इन्वेस्ट कर सकते हैं और जो पेशेंस वाला है वो तो आपको माइंड में बैठा के ही रखनी है बात। तो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में इतना ही। वीडियो ठीक लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। Thank you friends, thank you.